जय हिंद साथियों, आज हम बात करेंगे L D C E departmental examination की, जिसको क्लियर करके आप कांस्टेबल या हेड कांस्टेबल से सीधा सब इंस्पेक्टर बन सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप जीडी कांस्टेबल या हेड कांस्टेबल रैंक से भर्ती होने वाले हो या हो गए हो और आप मेरी तरह मानते हो कि आपका कंधा सितारों के बिना बिल्कुल अधूरा है, तो ये वीडियो आपके लिए बिल्कुल इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से एक आइडिया देने की कोशिश करूंगा कि लगभग सभी पैरामिलिट्री फोर्सेस की डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन, जिसको S I L D C E से जाना जाता है, उसमें हमारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा। इस वीडियो में मैं आपको बीएसएफ की एक नोटिफिकेशन दिखाऊंगा जिसमें फिजिकल एलिजिबिलिटी क्या है, एग्जामिनेशन पैटर्न कैसा होगा, मेडिकल स्टैंडर्ड कैसा होगा और हमें कितने एलडीसी एग्जामिनेशन अटेम्प्ट करने जाएंगे। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से हम इस टॉपिक को डिटेल से जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं selection for the post of post of sub inspector GD in through limited departmental competitive examination, मतलब एलडीसी। आगे देखते हैं, application are invited invited from serving BSF male and female constable GD, head constable या ASI GD and tradesman also. यदि आप जीडी कांस्टेबल या हेड कांस्टेबल से सब इंस्पेक्टर बनते हैं तो आपका पे स्केल किस प्रकार का होगा। तो पे स्केल यहाँ पे लेवल सिक्स का बात किया गया है, यहाँ पे लेवल सिक्स का बात किया गया है कि आपका जो पे स्केल रहेगा वो लेवल सिक्स का रहेगा, जिसमें आपका पेमेंट, आपका बेसिक पे कितना से कितना तक जा सकता है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपका अब बात क्या है एलिजिबिलिटी कंडीशन, एलिजिबिलिटी कंडीशन किस प्रकार का होगा। तो constable GD, head constable GD, ASI GD will be eligible to appear in the said examination, LDC tradesman tradesman also eligible. आगे है सर्विस एलिजिबिलिटी, आपका जो चार साल का सर, सर्विस कंप्लीट होना चाहिए जिसमें से आपका बेसिक ट्रेनिंग इंक्लूड रहेगा। एज की बात किया गया यहाँ पे तो आपका thirty two years, thirty two years age तक आप इसमें अटेम्प्ट कर सकते हैं एग्जामिनेशन के बारे में। आपका सर्विस रिकॉर्ड की बात की गई है यहाँ पे कि क्लीन रिकॉर्ड होना चाहिए। आपका जो सर्विस रिकॉर्ड होगा, चार साल का जो सर्विस रिकॉर्ड होगा वो पूरी तरह से क्लीन होना चाहिए, उसमें कोई ब्लेम नहीं होना चाहिए आपके ऊपर में। आगे यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड की बात किया गया है कि फिजिकल स्टैंडर्ड आपका कैसा रहेगा। तो यहाँ पे देखते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की क्या क्या डिमांड है। तो यहाँ पे फॉर मेल कंडीशन कैंडिडेट्स आपका हाइट 170 सेंटीमीटर होगा, चेस्ट 82 85 होगा। यदि आप गोरखा डोगरा मराठा से बिलोंग करते हैं तो आपका हाइट 165 होगा और आपका चेस्ट 82 85 होगा। यदि आप एस शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं, एस सी एस टी से, तो आपका हाइट 162.5 होगा और चेस्ट 77 टू 82 होगा। आगे फीमेल कंडीशन के फीमेल कैंडिडेट्स के लिए देख लेते हैं। तो अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपका height one general condition general में है आप, तो आपका हाइट 157 सेंटीमीटर होगा। और यदि आप गोरखा डोगरा से बिलोंग करते हैं, मराठा से बिलोंग करते हैं, तो आपका हाइट 155 सेंटीमीटर होगा। यदि आप शेड्यूल ट्राइब से बिलोंग करते हैं तो आपका हाइट 154 सेंटीमीटर होगा।
यहाँ पर मेडिकल कैटेगरी की बात किया गया है, मेडिकल कैटेगरी की बात किया गया है। आपके सर्विस रिकॉर्ड में आपका मेडिकल स्टैंडर्ड सेफ वन होना चाहिए। नंबर ऑफ चांसेस एडमिसिबल, आपको कितने अटेम्प्ट करने दिए जाएंगे एलडीसी एग्जामिनेशन, तो ओनली थ्री चांसेस, आपको तीन चांस दिए जाएंगे ये एलडीसी एग्जामिनेशन कंडक्ट करने के लिए, अटेम्प्ट करने के लिए। अब एज रिलैक्सेशन की बात करते हैं, यहाँ पे एज रिलैक्सेशन जो एस सी एस टी हैं तो आपको पाँच साल की एज रिलैक्सेशन मिलेगा। आगे है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, जिसमें स्टेज वन में देखते हैं क्या है, checking of, checking of service record. जैसे कि मैंने पहले बात किया है, कोई भी आपके ऊपर ब्लेम नहीं होना चाहिए। चार साल के अंदर जो चार साल आप सर्विस देंगे उसमें पूरा तरह से क्लीन रिकॉर्ड होना चाहिए। अब स्टेज टू में देखते हैं written examination, O M R based, online भी हो सकता है। इसमें आपका क्वेश्चन किस किस से कहाँ कहाँ से आता है, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का क्वेश्चन आपको कितना फिफ्टी मा-, फिफ्टी मार्क्स का, comprehension and communication, communication skills का आपको फिफ्टी मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, न्यूमेरिकल एबिलिटी का आपका पचास मार्क्स का क्वेश्चन बनेगा, general awareness and professional knowledge, यदि आप बीएसएफ में बा-, अ, सर्विस कर रहे हैं तो आपको बीएसएफ की प्रोफेशनल नॉलेज पूछा जाएगा और जनरल अवेयरनेस मिला के दोनों कंडक्ट करके आपको फिफ्टी मार्क्स का ये भी क्वेश्चन होगा। Total two hundred question, two hundred question का एग्जाम, टू हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्जामिनेशन होगा ले, और आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। लेकिन for qualification selection a candidate shall secure at least fifty percent marks in each part, आपको स-, आ, प्रत्येक पार्ट में फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स कंडक्ट लाना ही होगा और एग्रीगेट में आपको पचास परसेंट लाना होगा। टोटल में से आपको पचास परसेंट मार्क्स लाना ही होगा। यदि आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच percent marks given to the candidate belongs to S C S T category. Stage three में देख लेते हैं यहाँ पे क्या दिया है। तो स्टेज थ्री में बात क्या है, फिजिकल मेजरमेंट, जो आपका हाइट वेट चेस्ट होगा ये आपको नाप लिया जाएगा वहाँ पे, वही फिर से आगे यहाँ पे देखते हैं। स्टेज फोर में बात क्या है, स्टेज फोर में फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, आपका अगर आप मेल हैं तो सौ मीटर का रेस होगा, सिक्सटीन सेकेंड का टाइम दिया जाएगा और ए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर का भी रेस होगा जिसमें छः दशमलव मतलब साढ़े छः मिनट का टाइम दिया जाएगा। लॉन्ग जंप की बात करें तो बारह फीट तीन चांसेस मिलेंगे आपको। हाई जंप की बात करें तो थ्री पॉइंट नाइन फीट तीन चांसेस मिलेंगे आपको। शॉर्ट पुट की बात करें तो चौदह दशमलव आठ फीट तीन चांसेस इसमें भी मिलेंगे आपको। आगे यदि आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको सौ मीटर का रेस करना पड़ेगा, अठारह सेकंड में पूरा करना पड़ेगा। आठ सौ मीटर का रेस आपको चार मिनट में पूरा करना पड़ेगा। लॉन्ग जंप आप नौ फीट तीन चांसेस मारेंगे। हाई जंप आपको तीन फीट मारना पड़ेगा जिसमें भी आपको तीन चांसेस मिलेंगे। स्टेज फाइव में यहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन की बात किया है। मेडिकल एग्जामिनेशन आपका डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, जैसे आप कांस्टेबल जीडी में या हेड कांस्टेबल में दिए थे उसी तरह से आपका डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। यहाँ पे आपको सर्विस का कोई भी छूट नहीं दिया जाएगा कि आप चार साल से सर्विस कर रहे हैं तो आपको मेडिकल में कोई छूट नहीं दिया जाएगा। अगर यदि आप मेडिकल में अनफिट पाए जाते हैं तो आपको अनफिट घोषित किया जाएगा, यदि आप फिट पाए जाते हैं तो आपको फिट घोषित किया जाएगा। इसमें कोई रिलेक्सेशन नहीं मिलेगा, आपको कोई सर्विस का रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं एक रफ आइडिया देने की कोशिश किया हूँ कि यदि आप एल डी सी एग्जामिनेशन के बारे में सोच रहे हैं तो उसमें आपको किस प्रकार की कंडीशंस को फेस करना पड़ेगा। इस प्रकार की वीडियो मैं हमेशा लाता रहूँगा।
यदि आपको इस वीडियो में कोई भी कन्फ्यूजन हो, कोई भी किसी प्रकार का क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करें। अगर वीडियो मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और मेरे साथ जुड़ने की कोशिश करें। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।